आप लोगों को अपनी स्क्रीन के सामने एक फोटो दिखाई दे रही होगी और मुझे लगता है कि आप में से कई लोग इन्हें जानते भी होंगे। आप लोगों ने इनका नाम जरूर सुना होगा। इनका नाम है पंकज सिंह। और अगर आप लोग फिर भी नहीं जानते हैं तो आप लोग भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता राजनाथ सिंह को जरूर जानते होंगे। आपकी स्क्रीन पर राजनाथ सिंह भी दिखाई दे रहे हैं। तो याद रखिए पंकज सिंह राजनाथ सिंह के बेटे हैं। और आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा है नोएडा, नोएडा से विधायक भी हैं। और अगर आप लोग फिर भी नहीं जानते हैं तो आप लोग इन्हें जान लीजिए। ऐतिहासिक जीत इन्होंने दर्ज की हुई है और याद रखिए अपना ही रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है। भारत के इतिहास में अगर विधायक की बात करें तो इतनी बड़ी जीत किसी ने हासिल नहीं की हुई है। आप देखेंगे एक लाख उन्यासी हजार वोटों से इन्होंने जीत हासिल की हुई है। और इसलिए आप देखिए देश भर में चर्चा का विषय बने हुए हैं, चर्चा में आ चुके हैं। तो आज हम लोग क्या करेंगे कि पंकज सिंह के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। और आप सभी जानते हैं कि इनके पिता का संबंध भी उत्तर प्रदेश से है और इनका संबंध भी उत्तर प्रदेश से है। आप सभी जानते होंगे कि लखनऊ से राजनाथ सिंह चुन के आते हैं और आप देखिए उत्तर प्रदेश से पंकज सिंह नोएडा से विधायकी का चुनाव लड़ते हैं और लोकसभा सदस्य हैं। कौन लोकसभा सदस्य चुने जाते हैं ना लखनऊ विधा लखनऊ लोकसभा क्षेत्र से। और आपने देखा है कि हमारे होम मिनिस्टर भी रहे हैं, रक्षा मंत्री भी हैं। तो इन्हें भी देख लीजिए, पंकज सिंह को देख लीजिए। राजनाथ सिंह के बारे में वैसे हम लोग बात कर लेंगे कभी टाइम मिलने पर, विस्तार से बात करेंगे। एक बार आप लोग उत्तर प्रदेश को जरूर देख लीजिए, क्योंकि देखिए उत्तर प्रदेश को राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसा भी कहा जाता है कि जो दिल्ली की सत्ता है ना, इसकी इसका रास्ता लखनऊ से होकर गुजरता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि अगर आप लोग विधानसभा में देखें, देखिए यह है उत्तर प्रदेश आपका, ठीक है। उत्तर प्रदेश की राजधानी की बात करें तो लखनऊ है। आप देखेंगे यहाँ विधानसभा में चार सौ तीन सीटें हैं, विधान परिषद भी है यहाँ, उसमें सौ सीटें आपको देखने को मिल जाएंगी। लोकसभा में अस्सी सीटें हैं, राज्यसभा में इकतीस सीटें हैं। और आप देखेंगे लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, विधान परिषद हो, सभी राज्यों की तुलना करें तो सबसे ज्यादा सीटें आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। और इसीलिए आप देखते हैं कि सभी राजनीतिक दल की नजरें उत्तर प्रदेश पर रहती हैं। और ये माना जाता है कि जिसने उत्तर प्रदेश को साध लिया वो चुनाव जीत जाता है। और इसीलिए आप देखिए कि अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकले हुए हैं। वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब को देख लीजिए, बनारस संसदीय क्षेत्र से चुनकर आते हैं।
अगर पंकज सिंह की बात करें तो पंकज सिंह का जन्म होता है 12 दिसंबर 1978 को। इनका जन्म हुआ था डाल्टनगंज पलामू झारखंड में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता राजनाथ सिंह हैं जो बीजेपी के कद्दावर नेता हैं, और श्रीमती सावित्री सिंह इनकी माता का नाम है। और पत्नी की बात करें तो सुषमा सिंह इनकी पत्नी है और इनके दो बच्चे हैं। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें पंकज सिंह की, तो साल 1996 में लखनऊ के महानगर बॉयज इंटर कॉलेज से ये अपनी बारहवीं की शिक्षा लेते हैं। उसके बाद पंकज ग्रेजुएशन के लिए यानी कि डिग्री के लिए आगे की पढ़ाई के लिए दिल्ली चले, चले जाते हैं और 1999 में उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय के दयाल सिंह कॉलेज से बीकॉम की डिग्री ली। फिर 1999 से सन 2001 में नोएडा स्थित अमेठी बिजनेस स्कूल से मैनेजमेंट में पीजी डिप्लोमा करते हैं। अगर हम लोग इनके राजनीतिक सफर की बात करें तो बीजेपी से जुड़े हुए हैं, आप सभी जानते हैं। पंकज सिंह वरिष्ठ भाजपा नेता के बेटा है, बेटे हैं किनके? राजनाथ सिंह के। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में विभिन्न स्तर पर काम किया हुआ है। एक छोटे से कार्यकर्ता के रूप में उठकर सामने वो आए हैं। लेकिन ये भी हमारे देश की हकीकत है कि बिना सपोर्ट के बड़ा मुश्किल होता है राजनीति में आगे बढ़ पाना। पढ़ाई पूरी करने के बाद वह भाजपा में एक्टिव हो जाते हैं और साल 2004 में वह भाजपा युवा मोर्चा की राज्य कार्यकारिणी के सदस्य बन जाते हैं उत्तर प्रदेश में। फिर आप देखेंगे साल 2007 में वह उत्तर प्रदेश भाजपा इकाई के कार्यकारी कार्यकारिणी सदस्य बन जाते हैं और इसी साल उनका नाम बना वाराणसी के चिरई गांव विधानसभा सीट से प्रत्याशी के तौर पर घोषित किया गया, लेकिन उन्होंने अपने पिता की सलाह पर यह चुनाव नहीं लड़ा। उसके बाद आप देखेंगे क्योंकि राजनाथ सिंह कुछ और वर्षों के लिए पार्टी में काम करें चाहते थे और साल 2010 में पंकज सिंह को उत्तर प्रदेश भाजपा में सचिव नियुक्त किया गया और हालांकि बाद में उनको उनका प्रमोशन देकर उन्हें महासचिव बना दिया गया। और अब देखेंगे महासचिव भी रहे हैं कहाँ, उत्तर प्रदेश से वो। फिर आप देखेंगे साल 2017 में उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होते हैं और आपने देखा होगा कि मोदी लहर काफी चरम पर थी, मोदी लहर चल रही थी, बड़े बड़े नेता हार चुके थे। और आप देखिए विपक्ष का क्या हाल हुआ था 2017 के विधानसभा चुनाव में। तो साल 2017 के विधानसभा चुनाव में पंकज सिंह पहली बार नोएडा से चुनाव लड़ते हैं और जीत दर्ज कर वो लखनऊ विधानसभा में पहुंचते हैं। और सबसे ज्यादा चर्चा है 2022 के विधानसभा चुनाव की। नोएडा विधानसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी रहे पंकज सिंह ने रिकॉर्ड जीत हासिल करने, करने के बाद इतिहास रच दिया। उन्हों, उन्होंने ऐसा कीर्तिमान स्थापित किया जिसे आज तक कोई विधायक नहीं कर सका। वो एक लाख उन्यासी हजार वोटों से जीत हासिल की हुई है। आप समझ रहे हैं, एक लाख उन्यासी हजार वोटों से उन्होंने जीत हासिल की हुई है। और इसीलिए मुझे लगा कि इनके बारे में बात करनी चाहिए, क्योंकि आप सोचिए कि बाप अगर से आगे बेटा निकल जाए तो ऐसे बेटा बेटाओं के बारे में भी देखना चाहिए हमें।
तो फिलहाल यही कहानी है पंकज सिंह की। और भी बताइए अगर किसी के बारे में बात करनी हो, उसके बारे में भी हम लोग बात करते रहेंगे।